एलो नमस्कार दोस्तों अभी अभी मिली मौसम की जानकरी के मुताबिद मध्यपरदेश के कई जिलों में भारी से भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा कुछ जगों पर गर्मी से रात मिली है तो कुछ जगों पर आंदी तूफान की आशंका है और कई जगों पर ओला और रिष्टी और भारी बारिष के संभावनों जटाई जारी है इस चैनल को हिलाल वाला बटन दबा कर सब्सक्राइब कर दीजे साथ में गरेंटे की आइकन को दबा कर ओल पर क्लिक कर दीजे और दोस्तों में नीचे कमेंट करके बताईये कि आप मध्यपरदिश के कौन से जिले गावे शेहर में रहते हैं ओर नमुट आन। जासर चमबल और जबलपूर शेडोल संभाग में बारि से भारी बारिश का अनुमान जते बाता दे दूंधे। जो है काफी जदा और इसके आसपास बने वैदर सिस्टम के करण मौसम का मिज़ाज एक बार फिट से बिगड़ गया है और इसके तहट बताई जारे की मध्यपरदेश के अनेक हिस्सों में बादल चाहे रेने का सिलसिला शुरू हो गया है मौसम विग्यानिकों के मुताबित दोस्तों बताई जारे की ग्वालियर चमबल संबाग में कहीं कहीं पर बरसात हो सकती है और बताई जारे की पूरुवी मध्यपरदेश में जबलपूर शेडोल संबाग के जिलों में भारी बारिश होने का सिलसिला शुरू हो सकता है इन हिलाकों में मौसम बदल सकता है तीन से चार दिनों तक मौसम बिगड़ा रहने का अनुमाने उदर बताई जारे की राजदानी बोपाल का भी अधिकतम तापमान 49.3 डिगरी से दर्श किया गया उमस भरी गर्मी के बीच मद्य प्रधिश में एक बार फिड से मौसम का मीज़ाज बिगड़ना आला है दरसल बताई जारे के मद्य प्रधिश के कई जिलों में बादल चाय रहने का सिलसिला जारी होना आला है इसके बीच ही दोस्तों बताई जारे की कुछ जिलोयाकों में भारी बरसात की संभावना यानि की बारिश की संभावना जताई जारी और दरसल मौसम विबाग की मने तो कई जगों पर भारी बारिश और बूंदा बूंदी भी देखने को मिल सकता है और दोस्तो बताई जारे कि इसके चलते राजदानी भोपाल सहीत अधिकांस जिलो में बादल चाहे रहेंगे जबकि बताई जारे कि गौालियर चंबल संभाग में कहीं कहीं पर बुंदा बुंदी देखने को मिलेगी लेकिन दोस्तो उससे पहले बारिश के अनुमान भी काफी जादा हमें देखने को मिल सकता है लगवग पूरे के पूरे मध्यपरदेश में जी हाँ दोस्तो 24 गंटाव में हाओ के साथ चलने वाली है तेज बारिश मध्यपरदेश में एक तरफ जो है काफी ज़्यादा गर्मी पढ़ रही है तो दूसरी तर बताई जारे कि काफी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा उपर ही हाओ का चकराद बनने से दोस्तो कई जगों पर मौसम बदलाए और बताई जारे की राजदानी भोपाल, इंदोर, उज्जेन, जबलपूर, होसंगाबाद, संभाग के जिलों में बादल छाये रेने के साथ साथ तेज हावई चलने और भारी बारिश के संभावने जटाई जारी है, इसके अलाव ये भी बताएगा है कि उत्तर पश्चिमी मध्या परदेश में काफी ज़्यादा एक सिस्टम बन रहा है, जिसके वाज़े से अगले 5-6 दिनों की दोरण मौसम में बारिश के जिससे हाला देखने को मिलने वाला है, जी हाँ दोस्तो, आप क संबाग में कहीं कहीं पर भारी बारिश होने के अनुमान जो है, आसार बने हुए है, वहीं दोस्तो बताएजारी के हाओ का रुख दक्षिन होने से, रास्दानी बोपाल सहीत कहीं मध्या प्रदेश के कहीं हिस्सों में जो है, अधिक्तम तापन में बड़ोतरी भी हुई ह और दोस्तो बताएजारी के अधिक्तम तापमान इंदोर में भी काफी ज़्यादा मुकाबले मामूली कम रहा जबकि गवालेर और जबलपूर में तापमान बड़ा है और मध्या प्रदेश तमिलनाडू तक एक ट्रफ रेका बनी हुई है, जिसकी वज़े से दोस्तो नमी मौसम में बदलाव दिखने को में सकता है, पस्चिम विक्षोम जम्मू कश्मीर में मौजूद है और दक्षिन पूर्वी राजस्तान पर एक प्रेरीच चकरवाती भी बना हुआ है, इससे हाओ का रुख एक बार से फिर बदल जाएगा और मौसम विभाकी माने, तो हाओ क रुख दक्षिनी रहने से भोपाल सहीत पूरे मध्यप्रदिश के कई जिलों में अधिक्तम तापमन में बड़ोतरी दर्ज की जाने वाली है, और बता है जार कि ग्वालेर, चंबल, सागर, भोपाल, संबाग के जिलों में भारी से भारी बारिश होने के अनुमान है कई ज दोस्तों, अगर है मध्यप्रदिश में रहते तो कौन से जिलों में रहते सबसे पहले हमें कमेंड करके जरू बताना और एक एक जिली की बात करें तो दोस्तों मैं आपको एक एक जिली का मौसम बता देता हूँ कि घंडवा में काफी जगों पर अगले साथ दिनों तक भा बारिश के अनुमान बने हुए और बता है जारे कि 2-4 दिनों के दुरान बादलों के आवज़ाई काफी जादा रेगी और पूरे एक सब्ता तक 37 और 38 के ऊपर तापमान नहीं जाना लाए यानि की गर्मी से थोड़ी बहुत रहात मिलेगी और बता है जारे कि दोस्तों बता है जारे कि अगले साथ दिनों तक 40 के करीब तापमान रहेगा लेकिन दोस्तों तीन दिनों तक थोड़ी बहुत गिरावर देखने को मिलीगी आप स्क्रीन पर देख सकते काफी जगों पर मौसम साफ और स्वावना है और दोस्तों बात करें राइसेन की तो राइसेन म जाने के अनुमान जतने जा रहे ही। मिलेगी और भारी गर्मी का शिलसिला जो है बहुपाल में फिर से शुरू हो जाएगा और कटनी मध्यप्रदेश की बात करें तो दोस्तों कटनी में भी जो है साथ दिनों के दोरां जो है तीन दिन तक जो है 37 और 36 की गरीब थापमार रेकॉर्ड के जाना लेकिन उसके बाद अचानक से मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा आने वाले सोमवार को लगबग बायलिस के करीब थापमार रेकॉर्ड के आ जाना लाए कटनी मध्यप्रदेश में मंदसोर की बात करें दोस्तो मंदसोर में एक सब्ता तक मौसम जो है उतार चड़ा वो पूरा देखने को मिलेगा दो दिन जो है गर्मी दो दिन राहत दो दिन बादलो क्या वज़ाई ऐसा ही मौसम जो है पूरे एक सब्ता तक मंदसोर मध्यप्रदेश में देखने को मिले बात करें दोस्तों दतिया की तो दतिया में दो दिन बातल दो दिन बारिश ऐसा ही पूरा एक सप्ता तक सिलसिला धारी रहेगा चालिस के उपर तापमान रहने वाला है, जी हाँ दोस्तो, वहीं दोस्तो, भिंड मध्यप्रदिश की बात कर दो, यहाँ पर भी तापमान में काफी ज़्यादा उतार चड़ाओ देखने हो मिलेगा, चार दिनों तक जो है, चालिस के नीचे तापमान रहेगा, और बादल का चाहे होएं दिखाए दे रहें, लेकि दोस्तो, चार से पांस दिन के बाद बादलों के साथ-साथ कई जगों पर भारी गर्मी देखने को मिलेगी, बादल जाएंगे और गर्मी आएगी, ऐसा मौसम हमें देखने को मिलेगा, और मध्यप्रदिश में दोस्तो, काफी ज़् जगों पर भारी मौसम में बदलाओ, हमें देखने को मिल सकता है, और मध्यप्रदिश के कई जिलों में तापमान में उतार चड़ाओ देखने को मिलेगी, और कई जगों पर बारिश भी रेकॉर्ड की जाना लिये,